हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है छुटकारा। थोड़ी देर और रुकना, एक मसाला चाय पीते हैं, अभी छः ही तो बजे हैं, क्या जल्दी है घर जाने की। अंशिका ने अपर्णा से कहा, तू नहीं समझेगी मेरा दर्द, सास ससुर ननद चाय के लिए मेरी राह देखते होंगे, साक्षी को भी भूख लगी होगी, छत पर सूखे हुए कपड़े उठाऊंगी, प्रेस करूंगी। फिर शाम के खाने की तैयारी करूंगी, सबको खाना खिला पति के आने की राह देखूंगी, उनके आते ही गरम गरम रोटियां सेक कर दूंगी, उसके बाद खुद खाना खाऊंगी, फिर रसोई और बर्तन साफ करके रखूंगी। इतनी चिंता, इतनी फिक्र क्यों, तेरे सास और ननद को पोलियो हो गया है क्या, जो अपने हाथ से चाय नहीं बना सकते? और तेरी साक्षी तो दो साल की है ना, कोई उसे एक गिलास दूध और बिस्किट नहीं दे सकता? एक दिन कपड़े ना उठा क्या फ़र्क पड़ता है, कौन सा देहरादून में रोज़ बारिश होती है, और आज के ज़माने में कौन सी पत्नी अपनी पति का इंतज़ार करती है। सभी काम के ऑप्शन होते हैं, समझी डियर। बड़ी बेफिक्री से अंशिका ने अपर्णा से कहा, बोल तो ठीक ही रही है, मगर क्या बताऊं, शादी के दूसरे दिन से ही मेरी सास ने मुझे रसोई में लगा दिया। मैंने बहुत कहा मैं नौकरी करना चाहती हूँ, मगर उन्होंने साफ इनकार करते हुए कहा, हमारे घर की बहुएं नौकरी नहीं करती। जब शोभित से भी इस बारे में बात करना चाहा, वह बोले, चुपचाप घर संभालो, हमारे वंश को आगे बढ़ाओ, यही तुम्हारा धर्म है और माँ ने कहा है वही होगा। अपने मायके में भी बात की, वहाँ माँ और भाभी दोनों ही बोले, तुम्हारा घर है, अब तुम संभालो, हम तुम्हारे मामलों में नहीं बोलेंगे। अब तू ही बता, जब मेरी वहाँ कोई सुनता ही नहीं तो अपनी बात किसके सामने रखूँ। सभी को अपनी अपनी चलानी होती है। अरे जब तुझे ही बोलना है तो खुलकर बोल देना, क्यों खुद को इतना दर्द देती है। अब तो तुझे वहाँ रहते रहते चार साल हो गए। ठीक है नौकरी नहीं करती तो क्या बहू रानी को नौकरानी बनाकर रखेंगे। और ये पति के आने के बाद खाना खाने वाला कल्चर भी खत्म कर। पति अगर बाहर खाकर आता है तो क्या तू भूखी सो जाती है। तू ये सब इसलिए कह पा रही क्योंकि तुझे आज़ादी मिली है, मस्त नौकरी करती है। अपने सास ससुर से दूर रहती है, घर में तीन लोग हैं, बच्चा आया संभालती है, तुझे किसी चीज़ की फिक्र नहीं। समझा कर, मैं पैसे नहीं कमाती ना, इसलिए बोल नहीं सकती। अपर्णा मुंह लटका कर बोली, वाह, तेरे हिसाब से क्या सिर्फ नौकरी करने वाली बहू ही अपने हक के लिए बोलती है। किसी ने सही कहा है, दूर के ढोल सुहाने लगते हैं। अंशिका एक गहरी सांस लेकर बोली, मतलब? मतलब ये तुझे लगता है मेरी ज़िंदगी में आराम ही आराम है, शायद इसलिए क्योंकि तू सिर्फ मेरे आज से प्रभावित हो गई है। मेरा रहन सहन, बोलचाल, नौकरी करना तुझे आसान लग रहा है। तू सच्चाई सुनना चाहती है तो सुन, शादी से पहले ही मैं जॉब करती थी। मेरी सास मुझे बड़े ठाठ से बोलकर ले गई थी, बेटी बनाकर रखूंगी। कुछ ही दिनों में सच्चाई सामने आ गई। मुझे साड़ी ही नहीं, हर समय घूंघट में रहना था। तुम नई बहू हो, घर के रीति रिवाज सीखो।
नौकरी कुछ समय बाद कर लेना बोलकर छुड़वा दी। हर तीज त्योहार पर मायके में गहने और पैसा लाने को बोलते। गर्भवती थी तब सारे काम यह बोलकर करवाए कि नॉर्मल डिलीवरी होगी। उसके बाद ऑपरेशन से बेटी पैदा होने पर मुझे मायके भेज दिया ताकि बहू और पोती की देखभाल न करना पड़े। सबसे ज़्यादा बुरा तो तब लगा जब मेरे पति ही छः महीने में एक बार भी मुझे और मेरी बच्ची को देखने नहीं आए। जब वे मुझे लेने आए तो मैंने उनके साथ जाने से साफ इनकार कर दिया, क्योंकि मुझे पता था मेरे पिता शादी के बाद से लेकर अब तक इतना करने के बाद कर्जे में डूब चुके हैं। अगर मैं दोबारा ससुराल गई तो फिर बच्ची के नाम पर पैसा मांगना शुरू कर देंगे। तब मैंने फैसला किया कि अब मैं अपनी नौकरी दोबारा करूँगी और अपनी ससुराल कभी नहीं जाऊँगी। मेरे पति राकेश मुझे भी तुम्हारी ज़रूरत नहीं बोल वापस चले गए। उन्हें लगा औरत कमज़ोर होती है, जैसा कहा जाएगा उसे वैसा ही करना होगा। सास ससुर ने भी उन्हें मुझे छोड़ने के लिए बोल दिया, मगर अगले छः महीने में राकेश की अकल ठिकाने आ गई, क्योंकि अब मेरी सास को पता चल गया था घर में काम करने वाली बहू चली गई है। राकेश को भी अब कोई महत्वता नहीं मिल रही थी। सबको बस उसके पैसे चाहिए होते थे। घर में खाना तक नसीब नहीं था। उन्हें होटल और मेट का खाना खाकर अक्ल ठिकाने आ गई उनकी। साल भर बाद वो मुझसे मिलने मेरे घर आए और बोले, मैंने एक मकान किराए पर लिया है। अब हम तीनों वहीं जाकर रहेंगे। तुम नौकरी कर सकती हो, मेरी तरफ से कोई रोक टोक नहीं। बच्ची को हम दोनों मिलजुल कर पालेंगे। मुझे समझ आ गया है मेरे घर वाले मुझे सिर्फ स्वार्थ सिद्धि का जरिया समझते थे और साथ में तुम्हें भी टॉर्चर कर रहे थे। बस अपर्णा, शादी के पाँच साल बाद मेरी ज़िंदगी जो तुम्हें लगता है बड़ी आसान है, ये बड़ी मुश्किल से बनी है। अंशिका ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा, अरे यार मुझे माफ़ करना, मुझे नहीं पता था तेरे साथ इतना कुछ हो चुका है। तूने सच ही कहा, दूर के ढोल सुहाने लगते हैं। जब तक सच्चाई का पता ना हो तब तक किसी के बारे में राय नहीं बनानी चाहिए। चल अब ज़्यादा सेंटी मत हो, अगर तू समझ ही गई है तो अपनी फिक्र करना शुरू कर। और तूने क्या कहा था, कमाने वाले ही बोलते हैं, क्या तेरी सास ननद पैसा कमाती हैं जो इतना बोलती हैं? कुछ वक्त के लिए हालात मंजूर किए जा सकते हैं, लेकिन समझौता करना अपने जीवन को किसी और के हाथों में सौंपना जैसा होता है। फिर वो आपको जैसे चाहे नचाते फिरें। इससे अच्छा है आवाज़ उठाएं, ना कहना सीखें, जितना हो सके उतना करें। अपनी क्षमता से अधिक कार्य करने की कोशिश ना करें, वरना नुकसान आपका ही होगा, जैसा तेरे साथ हो रहा है। अपनी सेहत तो देख कितनी कमज़ोर नजर आ रही है, आंखों में गड्ढे हो गए हैं। बहन घर गृहस्थी के अलावा भी दुनिया होती है, ये बात समझ और आगे तू समझदार है। अंशिका की बात समझ अपर्णा भी कुछ सोच रेस्टोरेंट से घर पहुंचती है, जिसे देखते ही बहू तुम्हें थोड़ी देर बाहर जाने की इजाज़त क्या दी, तुम्हारे तो पर ही निकल आए हैं। एक घंटे का बोल कर गई थी, तीन घंटे बाद आ रही हो। तुम्हें पता है चाय तुम्हारी ननद को बनानी पड़ी।
ससुर जी तो गुस्से से आग बबूला हो रहे थे और साक्षी इसको भी बड़ी मुश्किल से दूध पिलाया है हमने। इसके पीछे भाग भाग के हमारे तो पाँव ही दुख गए और छत पर कपड़े पड़े हैं, प्रेस करना है, शाम का खाना बनाना है। सास ननद दोनों बोले चली जा रही थी। अच्छा किया ना मम्मी जी, आज दीदी के हाथ की चाय पी, स्वाद भी बदल गया होगा। मेरे हाथ की चाय में तो कभी शक्कर कम, पत्ती ज़्यादा हो जाती है। अब से पापा जी की चाय समय पर दीदी ही दिया करेंगी। और मम्मी जी क्या हो गया अगर साक्षी के लिए आपने थोड़ी सी मेहनत कर ली तो। आखिर आप उसकी दादी हैं, मुझसे ज़्यादा हक तो आपका बनता है। अब से आप ही अपनी पोती को संभालिए, मुझे तो बहुत परेशान कर देती है। कपड़ों का क्या है, कल सुबह भी ला सकती हूँ और रास्ते में प्रेस वाले भैया से बोलती हुई आई हूँ, कल से प्रेस के कपड़े वहीं ले जाया करेंगे। आप वैसे ही परेशान रहती हैं, कितनी भी प्रेस कर लूँ मुझसे कड़क होती ही नहीं। साड़ी शर्ट सभी में सिलवटें रह जाती हैं। वाह, बहू थोड़ी देर के लिए बाहर क्या गई, बातें बनाना सीख गई। सुनो, बातों से पेट नहीं भरता, खाना हमें समय पर ही चाहिए, वरना तुम्हें तुम्हारे ससुर जी का गुस्सा तो पता ही है। सास सुशीला जी फिर भनभनाकर बोली, जी मम्मी जी, बिल्कुल समय पर मिलेगा। केशव ऑफिस से आते वक्त होटल से खाना लेते आएंगे, वो भी आपकी पसंद का। अब छुप छुप कर आपको दीदी पापा जी से होटल का खाना मंगाने की ज़रूरत नहीं। न जाने कितनी बार सुशीला जी होटल की सब्जियां मंगवाती और कमरे में बैठकर छुपकर खाती थीं और घर में बना हुआ खाना बासी हो जाता, जो अगले दिन अपर्णा को खाना पड़ता। सुशीला जी के पास कहने को कुछ नहीं था। दोनों माँ बेटी अपर्णा को देखते रह गए, जो इतने सालों से चुप थी, अचानक कैसे बोल पड़ी। अब अगर ज़्यादा बोले तो कहीं ऐसा ना हो रात के बर्तन मांजने पड़ जाएं। आखिर क्यों नहीं, जब सब बोल रहे हैं तो बोलने का हक तो उसका भी था। सच ना कह पाने के दर्द से छुटकारा भी मिल गया, सोच अपर्णा अपने कमरे में चली गई। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।